आज से हमें स्टार्ट करने वाले जैड ट्रांस्फोर्म के प्रोपर्टीज पहली प्रोपर्टीज लिनेर्टी प्रोपर्टी के बारें पात करेंगे इससे पहले वाले वीडियो में हमने कुछ कोशन भी किये थे और कुछ प्रोपर्टीज भी देखी थी आरोसी से लिप्ट ने लिनेर्टी प्रोपर्टी क्या कहती है अगर हमारा कोई X1 डिस्क्रीट सिगनल है जिसका जो Z ट्रांस्फोर्म है वो X1 और Z है जिसका आरो सी आरो सी कितना हमारा हम ना कह दिया आरवन एक कोई दूसरा सिगनल है X2 और उसका Z ट्रांस्फोर्म भी हमें मालूम है कितना है वो X2 और Z जिसका आरो सी है आर्टो ठीक तो लिनेर्टी प्रोपर्टी क्या कहती है अगर किसी कॉंस्टेंट से मल्टिप्लाई करो पहली सिगनल में प्लस दूसरे सिगनल का बीटा इंटू X2 और इसका कंबाइंड जै ट्रांस्फोर्म क्या होगा अगर पहले में अलपा का मल्टिप्लाई क्या तो उसके जै ट्रांस्फोर्म में भी अलपा का मल्टिप्लाई हो जाएगा और दूसरे में बीटा का मल्टिप्लाई क्या तो दूसरे वाले में क्या जाएगा बीटा का मल्टिप्लाई हो जाएगा लेकिन इसका आरउस इस पूरे सील आरही में नेहीं गोजाएगा इन दोने सिग्नल का जो कॉम पार्ट होगा कॉमान पार्ट मतलब उसका इंटर् practitioners इसका आर्रोसी क्या हो जाएगा और उसी क्या हो जाएगा आरवन इंटरसेक्शन आरटो इंटरसेक्शन का मतला कौंबन एरिया हो यह कब तक होगा जब तक अगर हम कोई भी पोल जीरो केंसिल नहीं होते यानि कहने मतला दो सिंगनल को हम एड करें हो सकता है एलसे हम देने के वाद जो हमने दोनर उसके फ्रे आजरोषे पाल होते हुँ उनपर डिपजन करता है अगर यह और हसी तब तक आरवन इंटरसेक्शन आरटो होगा जब तक कोई भी पैपोल जीरो केंसिलेिशन नहीं होता यहां पर पोइंट बना हो एक तो मैंद यहां पर पउट बनाएक लिखते आ हैlectionby tis ऐसा बन जाता है। तो यहां पर देखो कि पहले जैट इकरष्टर 1 भी आ रहा था हमार आर ऐसी में इसी एकस बन ऐस टू के उसमें तो अब क्या हो जाएगा वार्वसी किस पर डिपेंड करेगा था तो इस तरह की कंदिशन भी बन सकती है ठीक है अगर इसलिए मैंने यह पॉइंट बना के दिखा रहे हैं अब देखो लिनेर्टी प्रोपर्टी पर बेस्ट एक कोशिन करेंगे जो कि हम हमेशा करते हैं तो जैट ट्रांस्वर्म फाइंट का नाम है फोर अपॉन फाइव मोड़ ओफ एन का कि पाष्ट मोड़ ऑं इसका मतलब क्या है अगरम इसकी डैफिनेशन लिखो इस्की फेलिफ वैलू कि फ्रॉर अपॉंन फाइव की पावर एंड होगी जब एन कीवेलूою क्या है जीरू सबढरिया और इसकी value क्या होगी 4 upon 5 की power minus n हो जाएगी जब n की value क्या है जीरो से छोटी है क्या इसी चीज को आप कैसे लिख सकते है signal and system की form में कैसे लिखोगे जब कोई चीज n से बड़ी होती है तो उसके लिए क्या बड़ी उसकते हैं 4 upon 5 की power n लिख सकते हैं इसको इसका मतलब यह ही है जो यहां पर लिखा हुआ है वही इसका मतलब है यह क्या n से छोटा जब n से छोटा होता है तो हमें क्या करना पड़ेगा लेफ्ट एंड साइड सिगनल या नहीं एक तो जीरो से बड़ेंगे नहीं यू ओफ माइनस नहीं लिख सकते हैं यू ओफ माइनस न का मतलब क्या जीरो से शुरू हो रहा तो हमें क्या लिखना पड़ेगा माइनस वन से छोटा शुरू करना पड़ेगा फिलस दूसरे वाले क्या लिख सकता हम और अपॉन 5 की power माइनस एं यू ओफ माइनस एं क्या लिखना पड़ेगा माइनस वन इसका मतलब क्या माइनस वन से माइनस इंफ्रिंटी की तरफ जा रहा है अब देखो दो सिगनलों में तूट चुका मैं पहले वाले को कहता हूँ एक्स लेट एक्स वन एन किस जगह मैंने मानने है 4 अपॉन 5 की power एन यू एन एन एक्स टू एन कितना मानने है मैंने 4 अपॉन 5 की power माइनस एन यू माइनस एन माइनस एन पहले से पता एक फ्रमूला मैंने पढ़ाया था अगर याद हो अभी तक एक पावर एन यू एन का डिटी एफट कितना होता सुरी जेट टॉन्समॉं कितना होता जेड अपॉन जेड माइनस से छहां पर क्या होता rod of जagain क्या होता मोड और शे बढ़ा कि तो यहां प्ले देखो पहले वाला सिखनल वह पॉफ की पॉफ एन य्यों सेम ए एक ॉएल कितने हो जागी फो उफान फए है तो फो हॉपान फाट की पावरग एन यू और स proफ की यह जाग गा Z upon Z minus 4 by 5 और mod Z किस से बड़ा हो जागा A की value 4 by 5 है 4 by 5 का mod क्या निकालोगे 4 by 5 भी आ जाएगा ठीक है next A की power minus N type का बन रहा है लेकिन हमने ऐसा कोई formula नहीं पढ़ा तो हमने जो formula पढ़ा तो वो किस type का था minus A की power N U of minus N minus 1 का Z transform में पता होता था इससे पिछले साइज सेकंड वीडियो में थर्ड वीडियो में पढ़ाता हमने Z answer same ही आता है लेकिन बस ROC में फर्क होता है ROC क्या होता है mod of A से छोटा पहने वाले में बड़ा होता है इसमें छोटा होता यहां पर देखो इसको मैंसे भी लिख सकता हूँ denominator को change गरता हो तो पावर पिलस हो जाएगी तो इससे मैं 5 पॉर 4 की पावर N लिख लेता हूँ तो पावर पिलस बन जाएगी है मेरी U O minus 1 minus 1 तो अब देखो formula से इम बन गया A की पावर N U minus N minus 1 दोल तरफ minus 1 की कमी है जैसे हुआ पर alpha बीटा ही multiply करते थे यहां पर भी alpha जाए नहीं समर्लो minus 1 से multiply करते हैं कि दोल तरफ बनाने के लिए तो 5 upon 4 का जो z transform है वो कितना आ गया z upon z minus same ही रहेगा विल्कुल 5 upon 4 लेकिन कमी क्या यहां पर minus ओना चाहिए और इधर भी minus होना चाहिए तो इधर करना पड़ेंगा दौन तरफ multiply करना पड़ेंगा ठीक और क्या होन चाहिए more z क्या हों चाहिए इस वार छोठाहूने चाहिए किस है 5 upon 4 से थिक 5 upon 4 से च्छोट आना चाहिए तो ह्यास है हमें दो चीजे पता चल गई दोनों का आंसर हमें आ चुका है तो इसी आंसर के recording हमारे यह जैन ट्रांस्वर में क्या होगा सिस्क कर देंगे और इसको एड़ कर देंगे आर उसी क्या होगा पार्ट अगर को मुन नहीं होता तो आरो शी एक्सारी ट्रेंसराइज पर ऑड़े नहीं करें देखते हैं पहले कुछ पार्ट मिल भी रहा है या नहीं तो बाइलिना बाइलिनेर ट्रोपर्टी क्या मिल दाय गामों पर पर डिट क्या मिले गा मुझे एक ची देखो अभी सोड़ी एक मिस्टेक कर दो यहां पर नो इसके लिए होना चाहिए लेकिन हमारे प्वोष्च में क्या माइनस नहीं आ रहा है तो इस माइनस को हटाने के लिए मैं क्या करूंगा दों तरफ माइनस वन से मल्टिप्लाई करूंगा थें हम आ हमें तों कि वह 5.4 पॉराब अगर और यू मायनस और मेनस फाइड करने पड़े तो म९ह करने पड़ को पर और मनुन करने हैं अब हो इस extra मारे फॉर्वाय मान यू मा फॉर्व फॉर कि पावर दर्द तो simplify कर लो, 4 upon 5 की पावर n, un plus 5 upon 4 की पावर, 5 upon 4 की पावर n, u minus n minus 1 का जो z transform है, कितना आ गया, पहले वाले का रहता, z upon z minus 4 by 5 plus, दूसरे वाले में minus आ रहा, तो बीचों minus लगाएंगे, z upon z minus 5 upon 4, और उसी अभी find कर लेंगे, पहले इसको मैं simplify कर देता हूँ, कितना हो जाएगा नीचे, यह से हम लेज़ते हैं, उपर से z को मन ले लेते हैं बाहर की तरफ, तो कितना बचेगा, z minus 4 by 5, और यहाँ पर कितना चेगा, z minus 5 by 4, तो यहाँ होगी, 1 से multiply, यहाँ होगी, z minus 5 by 4, और यहाँ बचेगा, minus 1, minus 1 से multiply कर लो, यहाँ होगी, z से z cancel हो जाएगा, यहाँ पर, तो यहाँ पर मैं 5 by 4, plus 4 by 5 को add करके दिखा देता हूँ, कितना हो जाएगा यह, 5 और 4 कर यह 20, 5 की इसमें की, minus 6, 4 की 4 की 16, कितना होचेगा, minus 9 वटे, हमारा कितना आ गया यह, z transform कितना बैठ गयी, इस पूरे signal को मैं वही लिख सकता हूँ, जो और इस signal की वहनता हम है, 4 upon 5 का, power mode n का, जो z transform है, वो मुझे कितना मिला है, minus 9 by 20, z, z minus 5 by 4, तो हमारे पार दो condition थी, एक पहली वाली condition थी, जो mode of z है, वो 4 by 5 से बढ़ा हूँ चाहिए, और mode of z है कि 5 by 4 से छोटा हूँ चाहिए, अगर ROC मिलता है, तभी यह question मन जाएगा, तो पहले वाले को देखो, पहले वाले में देखते हैं, पहले वाले condition का थी, mode of z क्या होने चाहिए, 4 by 5 से बढ़ा हूँ चाहिए, 4 by 5 का मतलब है, 0.8, 4 by 5 मैंने माद लिया हैं पहले वाले के लिए condition क्या है, ROC के लिए condition क्या है, इससे बाहर वाला रीज है, ठीक, सेकंड वाले के लिए condition क्या है, 5 by 4 से, सेकंड वाला क्या कहता है, 5 by 4 से, अंदर वाला रीज है, 5 by 4, 4 by 5 से बढ़ा हो, यह 1.25 वे लगवा, इसके अंदर वाला रीज है, इस कारोशी है होगा, अब ऐसा कौन सा रीज है, जो दोनों में कॉमन है, क्या है क्या, दो 4 by 5 यहा है, 5 by 4 इसके बाहर होगा, तो एक जो 4 by 5 के बाहर का पार्ट है, इसमें भी आ रहा है, और अगर 4 by 5 को मैं, यहां पर होगा नहीं, तो यहां पर तुम देख लिए हो, दोनों में 4 by 5 और 5 by 4 के बीच में जो पार्ट है, यहां पर वो चीज, मैं देखो, अलग क्लेव से मारत करके दिखाता हूँ, जो जी कॉमन आ रही है, वो कुछ इस टाइब की अदिख रही है हुझे, और इस वाले इसमें कहा रही है वोई चीज, यहां पर रही है, तो कहने मतलब है, एक हमें कॉमन पार्ट मिलना है, जो 4 by 5 से बढ़ा है, 5 by 4 से छोटा है, उसका जो आरो सी है, वो किस टाइब का है, यहां आगे मेरा 4 by 5, और यहां आगे मेरा 5 by 4, जो हमारा आरो सी है, वो कौन सा पार्ट है, यह रिंग वाला पार्ट, क्या है, रिंग वाला पार्ट, ठिक, तो हमारा आरो सी जो हमें मिला, क्या है, हमारा आरो सी, फाइनल आरो सी क्या है, मोड उप जैट क्या है, कितना है, 4 by 5 से तो बढ़ा होना चाहिए, और क्या होना चाहिए, 5 by 4 से छोटा होना चाहिए, तब ही क्या करेगा, तो हमने यहां पर देखो आर ऊसी देखा कैसा करते हैं इसी तरीके से जब तब कोई एरिया नहीं मिलेगा तब तर वह आरोसी एंसिट नहीं करेंगा ठीक जब दो यह दो से यह समझाया होगा यह लिनेर्टी प्रोपर्टी के बारें जाना इससे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट प्रोपर्टी के बारें बात करेंगे ऐसी एक एक करके और थैंक्यू मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट प्रोड्म के साथ